गुड मॉर्निंग, my dear students, आजे आपणे 11 Physics, Chapter 3, लेच्च नम्बर 3 उपर आवानों छे, अने लेच्च नम्बर 3 मां आपणे यहां बे टॉपिक को समझवाना छे, पथ लंबाई अने स्थनांतर, बराबर बे टॉपिक को समझवाना छे, अने बे टॉपिक को जी छे, इसों छ पथ लंबाई अने स्थनांतर छे, तो एमा आपणे पहला टॉपिक पर आविए, पथ लंबाई नी समझूती आपो, अवे, पथ लंबाई नी आपणे वाट करे तो पथ लंबाई इटले सूं, तो सिंपल वस्तू के तो पथ लंबाई इटले के पडार थे कापेलू कूल पडार थे कापेला कूल अंतर ने आपणे पथ लंबाई केई सक्ये, डाकला दरीक एम समझी लेव के अहिया तमारू घर छे, बराब अहिया तमारू सों चे घर छे, यले होमनों में H लखो चू, अने एम समझी लेव के अहिया तमारी स्कूल चे, स्कूल माटे सों लखो, S सब्स ओढ़ हो चुँं हमें घर्ठी स्कूल वस्केनू अंतर् डाकला तरीकेब बय किलोमीटर छे क्टलू छे बय किलोमीटर छे अमें तम्हें समझी लेके सवा रे घरे स्कूल गया अन्य फ़री पाइचा स्कूल सुब्सक्राइए पट लंबाई एडले सों तो पट लंबाई एडले के पड़ार थे कापेलू कुल अंतर पड़ार थे कापेला कुल अंतर ने आपड़े पड़ लंबाई केई सक्ये छे अबे आज वस्तु आपड़े चौपडी ना उड़ाहन द्वारा समझ जिये तो चौपडी ना उड़ाह स्थाने आवे चैंग तो आप एक हिस्ता उम्बाई 돌 Register आपड़ला आणा माटे एटले के आटला अंतर माटे आपड़े पड़ लंबाई विचार करिये चालो तो आपड़े पहललो की सो लेली जो कार OTP सुधी गटी करें एटले O बिंडू पासे D काया बिंडू पासे आवे P बिंडू पासे आवे तो अने कापेलू कूल अंतर आपड़े पहले पत लंबाई के आपड़े आपड़े पत लंबाई के इसाक्ये छे आने यहां लखेलू भी चे पोईपान पड़ा वड़े तेना समग्र गटी मार्क पर कापायला कूल अंतर आपड़े पत लंबाई के छे जो आटार OTP सुधी गटी करी फरी पाचो ये PTP क्यूँ पर आवे ये समझो ये OTP लगीन तो गए अच्छ है हवे ए रिवर्स माँ बराबर PTP क्या उसे Q पर आवे अब PTP क्यूँ पर आवे तो 377 माटी 240 बाट करो तो आग PTP वच्चे नों अंतर किटलू तो से 120 थस है 377 माटी 240 बाट करना को तो 120 थस है तो एने 14 पची OTP अने फरी पाचो ये PTP क्यूँ पर जैसे तो एक इटलू अंतर कापस है तो 377 वट्टा 120 एम करी ने टोटल 480 मीटर अंतर कापस है बराबर तो ध्यान रग जो एने जे छे ओठी 206 पीस उनी जोओ माटे 240 मीटर अंतर कापियो अने PT Q जोओ माटे बीजा 120 मीटर अंतर कापियो तो टोटल अंतर किटलू कापियो तो 377 वट्टा 120 बराबर किटला थस है तो 480 मीटर थस है 400 सो थस है ऐसी मीटर थस है आम पडार थे कापेलू कूल अंतर जे छे तमार उचार सो ऐसी थस है अने ध्यान रख जो पध लंबाई ये अडीस रासी छे अने ते फक्त मूल्य बराबर अने एकम बड़े दर्सा वाई छे तो अडीस रासी एटले के जेमा अपने डीसा नी जरूर न प्रमाणे पथ लंबाई तमने खबर पड़ी जोई जोए कैमके पथ लंबाई एडले के पडार थे कापेलू कूल अंतर अब आना पची नाव नेक सूपर आपड़े जीए स्थनांतर नी व्याख्या आपो अने तेनी समझोटी आपो तो ध्यान राख जो पडातना स्थान स्थानमा थता फेरफान आपड़े स्थनांतर केई सक्ये पडातना स्थानमा थता फेरफान आपड़े स्थनांतर केई सक्ये छे तो आपड़े हूं केई सक्ये के कोईपण समय गाडा मा कॉन ना स्थानमा थता फेरफान ने स्थनांतर केवाई छे धारोक एहम समझी लेवक स्थानमा तो Ci Two पर गयो ने तो स्थानमा तो तो डिल्टा एक स्थानमा तो इनस अखहे दिल्टा एक्स जियां दिल्टा एक्स एटले ध्यान रग्जो अंटीम स्थान माइनस प्रारंबिक स्थान अंटीम स्थान तमारू x2 छे अने प्रारंबिक स्थान तमारू x1 छे एटले x2 माइनस x1 ये तमारू डिल्टा एक्स तसे अहीं जरा ध्यान रग्जो डिल्टा एक धन पर आवी सके, डेल्टा एक्स रून पर आवी सके, अने स्थनांतर मुल्य एकम अने डी सा आ त्रणे मा आधार राखे छे, आ त्रणे पर ये आधार राखे छे, अब जी वस्तु तो आपडे एक्जांपल द्वारा समझे, पन बराबर अमणा तमें ध्यान राख जो, के डेल्टा एक्स नू मुल्य धन अने रून बनने होई सके छे, एटले, एटले, अहिया तमारू स्थनांतर धन अने रून पर आवी सके, बीजी वस्तु, स्थनांतर जी चे मुल्य एकम अने बीजु डी सा आ त्रणे वस्तु वडे दर्सावाई छे, सुरेक पड़ पड़ गटी ने मातर बेट डीसा होई छे, आगड तरफ अने पाचार तरफ, अठवा तो जमणी बाजु अने डाभी बाजु, अठवा तो उपर अने नीचे, पर आबर आर इटे, आगणी तरफ गटी करतो होई तो कड़ाज पाचा नी तरफ गटी करतो होई, उपनी तरफ होई तो कही तरफ नीचे नी तरफ होई सकें तो आ रीटे बै प्रकानी डीशा होई सकें परिणामे जो आगर नी डीशा ने प्लस गणी है तो पाच्छा नी डीशा ने माइनस करवा पड़े अठवा तो एम समझी लव के जमणी बाजू ने प्लस लेए अने बीशा नी डीशा ने आपड़े माइनस केस हो परिणामे अहीं स्ठनांतर पड़ अपने बैमर्स है काटो धन मर्स है काटो बराबर रून मरी सकें चालो समझी है धारो के एम समझी लव के T1 बराबर 0 समय है बराबर आपड़ी कार उटगंवील्न बींडू ओपड़ छे। अचे ट बड़ाबर ट सामय जाँ चे चे पी पर पुंचे चे तो 犯े स्थान today स्थान अचे प्रणबिक स्थान चे 0 तो अपड़े ऊचे सगे के चले 200 साइन-0 यह यहां तो यह देन खे जासे से जो पहुंचतो होई तो समझ जो अंटीम स्थान किटलू 240 अने प्रारंबीक स्थान किटलू छे 300 साइट तो तमारे 240 माइनस 300 साइट करो अपड़ से हैं तो आपनों आंसर आउसे urla –120 अने –120 बीजितले के अपड़े हुग कहई सकें के इनी डिसा उल्टाइ गहे लियासेն अदीला के रोन डिसा जे छे एना स्थनांतर नी डिसा उल्टाइ गही छे एह अपड़े कही छे लिए दलोड़ यहाए दरीके हैँ जो अपड़ी हिआ गाइब दर्सवाव तेमिते अवच occasions मायनस 8 attenda तो इलोनיक tart लखकों गटी हिए नाखी एवो आपड़े कही सक्ये छें बीजी वस्तूं आने जो आपड़े आगणना बराबर एक्जाम्पल साथे सरखावियें तो आपड़े OTP अने पछी QT आपड़े पी गया तो आपड़े कूल स्थना अंतर आपड़े किटलू गणी लीदेलोटू 400 एसी पर यह स्थान मा थो फेरफार जो आपड़े गणी यह तो किटलो छें माइनस 120 मीटर छें तो जरा ध्यान राग जो स्थना अंतर इटले के स्थान मा थो फेरफार अने पठ लंबा एटले के पड़े के पड़ार से कापेलू कूल अंतर मतलब के अब बन्नेज वस्तूजी छें अलग छें बीजू एटलू पर ज्यान राग जो के पड़ लंबाई अडिस रासी छें जयारे स्थनान तर जे छें इसों छें सदीस रासी छें चालो नाव नेक्स उपर आपड़े आविए कि जेना द्वारा बन्ने नो टफावट समझवानो प्रेटना करियां गटी मान पड़ार थे कापेली पट लंबाई अने स्थनान तर नू मुल्य समान होई अठवात न पण होई आ विधान नू उड़ाण द्वारा समझाओ इटले के पत लंबाई आने स्थना अंतर अब अन्य ना मुल्य समान पढ़ होई सकें अने समान न पढ़ होई सकें अवस्तु आपड़े कोई एक्जामपल द्वारा समझा वानों छें तो पहलो आपड़े एक्जामपल ले लिए के धरो के एक कार OTP सुन्दी गटी करें चें तो यहीं पत लंबाई किटली था सें तो OTP वच्चे नूं अंतर जे चें तमने किटली मरसे 306 मीटर मरसें अपड़े OTP वच्चे नूं अंतर आपड़े 306 मीटर ले लिए अने स्थना अंतर मात होतो फेर फार तो आपड़े अंटीम स्थान जे चें ए 306 चें अने प्रारंबिक स्थान किटली चें 0 चें तो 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 साईट माइनस 0 करो तो अभी किटला उ पर हिणामें आपड़े हूँ कहिछ सकक्ये के अही ओठीपी सुझन कामेला अंतर माँ बंधाय तमने 3.6 मड़े चें अने स्थना अंतर कीटली चें पनातर कण कीटली चें पिल्ला एने 306 मीटर अंतर काप्यों फरीप आचो एपी थी क्यों पर आवानों एटले बीज़े 120 मीटर अंतर काप से तो 307 वट्टा 120 एटले पर्थ लंबाई के लिए जासे तो 400 एसी थे जासे बराबर के लिए जासे 400 पर नतों अपने 30 वाट करें तो स्थान मा थे फेर फार तो मा था फेर फार तो प्रणबिक यह पासे आदो अने अंतिम क्या क्यों पासे आदों तो क्यूँ नू याम-9 याम यह जो उनू स्थान-9 येचे 202 म पर चेंग अने स्थान तो 0 पर शें 240 माइनस 0 करिये तो टफा ओड किटला उसे 240 आउसे तो अहिए तमें जोई सको तो स्थनांतर आपने मढ़े छे 240 जरे पठ लंबाइ आपने किटली मढ़े मड़ से 400 ऐसी मड़ से परी नामें आपड़े हूँ केई सक्के के पथ लंबाई अने स्थना अंतर बनने अलग अलग छे बराबर तो अहीं ज्यान राग जो पथ लंबाई इटले पडार थे कापे लुकूल अंतर डाकला दरीक हैं समझी ले ओठी पी गयो एटले अने पीठी क्यों गयो एटले बीजू 120 अंतर कापियो तो तोंसो साहिट वट्टा 120 बराबर एटले टोटल दे जैसे 400 ऐसी मीटर थस हैं जा रहे पचिए चल्ला क्या पुआसे पोँचिओ तो स्थानमा किटलो फेरफार दियो तो अंटीम स्थान 240 मीटर प्रारंबिक स्थान 0 तो बस्थालीस माइनस 0 एटले किटला आवसे बस्थालीस मीटर आवसें तो आर रीटें आपडें बराबर पथ लंबाई अने स्थान अंतर ना बनने मुल्यो अलग-अलग मडे चे उस साबीत करी सके चे तो ध्यान राग जो पथ लंबाई अने स्थानां तर ना मुल्यो समान पर होई सके अठवा न पर होई सके तो आ रीटें आपडें पथ लंबाई अने स्थानां तर समझावी सके चे हवे आपडें स्थानां त अबे कोई उड़ाहरन बटाओ के स्थनांतर नो मुल्य सुन्य होई सके छे पर तेने अनुरू पठ लंबाई सुन्य होती ना थी पराबर आ वस्तो अपने समझाओनों छे आना माटे हम समझी लेव के कोई कार ओठी बिंदू पासे पहुँचे छे अने फरी पाचो पीठी ओ बिंदू पासे पहुँचे तो नहीं पहुथ लंबाई के टली तो जरह समझ जो ओठी पीसुनांधी पहुँच से तो एई टॉटलfliesहाम मीटर अन्थ कापकें अन्य फरी पाच जो फीठी ओपासे पहुचे है तो फोरिपाच वी जा 210 मीटर अंतर का पैं मख्या हमा गी मेश थांतर का प होद्राई मेशस्टाफू?", क्वर प किसे किम कुछ साथ 퍼ब कीछओं प्रणबिक स्थान भी ओच है तो अंटिम स्थान माइनस प्रणबिक स्थान करिये तो बनने वकत ये ओपर अच्छे तो 0-0 करो ता अंसर किटल आवसे 0 आवसे आनो मतलब ये थी हो के स्थनांतर किटलू थाय। सुन्य थायलू के वाई तो ज्यान राग जो पथ लंबाई स्थनांतर सुन्य थे ही सके के जहरे आपणे बराबर कोई एक जग्याती गटी स्थार्ट करी ने फरी पाचो आपणे मूर जग्या विये तो आपणू स्थनांतर सुन्य थाय। पर पथ लंबाई इटले के पडार से कापेलू कूल अंतर इटले आपणे जिटली पन गटी करी असे ये बद्धी गटी नो आपने सर्वाडों करिये तो आपने सुमर से पथ लंबाई मड़े बराबन एटले आपने उखेई सक्किये के पथ लंबाई जे छे सुन्य होती ना थी पर स्थनान तर जे छे ए सुन्य होई छे तो आ रीडे आपने समझा भी सक्किये छे चाल जहरे स्थना नतर अपने सुंग कहिए सके तो स्थना नतर इटले के स्थान मा थटो फेर फार आर इटले लखो तो पण चाल से अठवा तो आपने हुग कहिए सके के जो एकट दिशा मा गटी न थती होई तो कौन वडहे कपायलो साचु अंतर है डर्चा वातू न थी इटले जो पडाट सीधी रेखा मां गटी ना करतो होई पराबर ए फरी पाचो विरुद दीसा मां भी गटी करतो होई तो त्यारे तमने पडार थे कापेलू अंतर साचू अंतर मरतू नथी बीजू अस्तू पट लंबाई हम में सा धन होई चे जारे धन पण होई रूण पण होई अने सुन्या पण होई सके चे पट लंबाई अडीस रासी चे जारे स्ठनांतर सडीस रासी चे ज्यान रागजो अडीस रासी इटले के डीसानी जरूर पड़ती नथी जारे स्ठनांतर इटले डीसानी जरूर पड़े चे गटी थती होई तो मूल मूलिय कडापी सुन्य होतू नथी पर गटी करतो होई ती छटा पन अहीं टेनू मूलिय सुन्य होई सके यहां उपर पन आपड़े कि दलू छें के स्थनांतर सुन्य होई सके जो पड़ाट सुरेक गटी करतो होई एड़ले के एकज डिसामा गटी करतो होई तो पथ लंबाई बराबर स्थनानतर थाई पर जो सुरेक डिसामा गटी न करतो होई तो ध्यान राग जो पथ लंबाई स्थनानतर करता वधारेज होई छे डाखला दरीगें आपने आना अगाना एक्जामपल मा जोयू तो पथ लंबाई तमने 480 मीटर मड़ी जारे स्थनांतर तमने 240 मीटर मड़ीू तो सुरेक पथ पर जो न गटी करें तो आपने हूँ कही सके के पथ लंबाई नू मुल्य स्थनांतर करता सू अच्छे वदारे ह पथ लंबाई पथ हैं कि देना पथ धरेक वकषि पटाट नू अटीम स्थान नक्कीन्ण धर सके इलेकर, अंटीम स्थान क्यारे असे मान्र नक्की आई करी जरे अहींा मडी सकतो नथी पट लंबाई मां हम्मेसा मूल्या धन होई जरे स्थनान्तर मां धन रू अनेशुं ओप लंपाई दन guidelines के पट लंबाई अडिस रासी चे तो स्थना अडिस रासी चे पर जो सूरेक न थतो होई तो पठ लंबाई नू मुल्या स्थनांतर करता वधारेज मर्षे अने छली वस्थो अईयां पटाटनू अंटीम स्थान नक्की करी सकाटू ना थी ज़र स्थनांतर मां पटाटनू अंटीम स्थान नक्की करी सकाई छे तो आ रीटे पत लंबाई अन स्थनांतर सूँचे ए मारा प्रमाण तमने खबर पड़ी जोई है जो ना खबर पड़े तो तमें फॉन करी ने पूछी सको छो I will explain you Thank you very much, bye